हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं urad dal ki puri. बनाने में बहुत ही आसान है और सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, आइए उड़द दाल पूड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं।
Urad dal ki puri बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है आधा कटोरी धुली हुई उड़द की दाल। आप चाहें तो छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं, पर छिलके वाली दाल को आप भिगो के अच्छी तरह से छिलके निकाल दें, उसके बाद ही यूज़ में लें। हमने दाल को चार से पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। देखिए दाल बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब हम दाल के पानी को निकाल देंगे। देखिए दाल के पानी को हमने अलग कर दिया है। अब हमने लिया है एक जार। जार के अंदर भीगी हुई दाल को डाल देंगे। एक हरी मिर्च भी हम रफली कट करके डाल देंगे। अगर आप अदरक पसंद करते हैं तो एक इंच अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हैं, पर हमने यहाँ पे अदरक नहीं डाली है। अब डाल देंगे हम दो से तीन चम्मच पानी। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। पिसी हुई दाल को हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे ताकि आसानी से उसमें हम आटा लगा सकें। दाल को हमने बड़े बर्तन में निकाल लिया है। सबसे पहले हम डाल देंगे दाल में दो से तीन चम्मच सूजी। हमने यहाँ पे तीन चम्मच सूजी डाल दी है। सूजी डालने से urad dal ki puri बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। अब हम डाल देंगे लगभग एक कटोरी के आसपास आटा। गेहूँ का आटा हमने छान करके लिया है। एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर। लाल मिर्ची हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पे छोटा डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। मसाले वाली पूड़ी है, नमक पूरा ही अच्छा लगता है, कम अच्छा नहीं लगता है, इसलिए हमने यहाँ पे नमक भी डेढ़ चम्मच डाला है। अब हम डाल देंगे हींग। हींग का फ्लेवर दाल की पूड़ी में बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा हींग डाली है। साथ ही हम डाल देंगे धनिया पत्ती। धनिया पत्ती हमने धो के रखी है, बिल्कुल बारीक बारीक हम इसको कट कर देंगे। दाल की पूड़ी हमें बनाने के लिए बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती है। घर में रखे सामान से बहुत आसानी से जब मन में आए तब आप दाल की पूड़ी बना सकते हैं। देखिए बिल्कुल इस तरह से बारीक बारीक आपको धनिया पत्ती को कट कर देना है। धनिया पत्ती डालने के बाद अब हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। लगभग दो से तीन चम्मच हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। मोहन के लिए जब हम ऑयल डालते हैं तो इससे पूड़ी सॉफ्ट बनती है। अब सभी चीज़ों को दाल में बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी हमें नहीं डालना है।
अभी हम थोड़ा सा गेहूँ का आटा और ऐड कर देंगे, क्योंकि दाल में पानी था इसलिए देखिए पूड़ी के लिए आटा तैयार नहीं हुआ है। अच्छी तरह से आटे को हम दाल में लगा लेंगे। अगर आपको मसाले कम लगते हैं तो इस स्टेज पर आप मसाले और ऐड कर सकते हैं। उड़द दाल की पूड़ी बनाने के लिए आटा हमने बहुत अच्छी तरह से लगा लिया है। अभी हम इस पर एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और आटे को ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए, पूड़ी बनाने के लिए आटा अच्छे से रेडी हो चुका है। अभी हम 10 से 15 मिनट के लिए आटे को ढक्कन लगा के साइड में रख देंगे। 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। आइए आटे को चेक कर लेते हैं। देखिए, पूड़ी बनाने के लिए आटा बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। एक बार हम अच्छे से आटे को सही कर लेंगे। देखिए, पूड़ी बनाने के लिए आटा अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम पूड़ी बनाने के लिए आटे को गोल कर लेते हैं। जो हम रेगुलर घर में पूड़ी बनाते हैं उससे हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है पूड़ी का साइज़, क्योंकि दाल की पूड़ी है, अच्छे से फूलेंगी। ये देखिए, हमने इस तरह से आटे को गोल करना स्टार्ट कर दिया है। पूड़ी का साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा जैसा मन में आए वैसा बना सकते हैं। देखिए, सभी आटे की हम इसी तरह से लोई बना के तैयार कर लेंगे। सभी आटे की हमने लोई बना ली है। आइए अब ऑयल गर्म होने रख देते हैं और साथ ही में हम पूड़ियों को बेल के तैयार कर लेते हैं। पूड़ी बनाने के लिए ऑयल हमने गर्म होने रख दिया है। आइए ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम पूड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता दाल की पूड़ियों को हम बेल लेंगे। दाल की पूड़ी है, अगर चिपकती है बेलने में तो आप इस पर हल्का सा ऑयल लगा सकते हैं। देखिए, आपको पास से दिखा देते हैं, हमने पूड़ी थोड़ी सी मोटी बना करके ही तैयार की है, एकदम पतली पूड़ी नहीं बनाई है। हल्का सा लोई पर ऑयल लगा करके हम पूड़ी को बेल लेंगे। उड़द दाल की पूड़ी को आप किसी भी ओकेज़न पर बना सकते हैं, कोई भी फेस्टिवल हो तब बना सकते हैं। आप अगर सफ़र में कहीं जा रहे हैं तब भी आप बना के ले जा सकते हैं। बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी बनती है और जल्दी से ख़राब भी नहीं होती है। इसी तरह सारी पूड़ी बेल करके हम तैयार कर लेंगे। इसी तरह से सारी पूड़ियाँ बेल करके हम तैयार कर लेंगे। देखिए, हमने दाल की पूड़ी बना करके तैयार कर ली है। ऑयल भी गर्म हो चुका है। आइए पूड़ी फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। हमने आयरन की कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रखा था। ऑयल गर्म हो चुका है। ऑयल चेक करने का तरीका हम आपको पहले ही बता चुके हैं। यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा आटा, इसको ऑयल में डाल के देख लेंगे। देखिए, आटा फूल के ऊपर आ गया है, इसका मतलब ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब आहिस्ता से हम दाल की पूड़ी को ऑयल में डाल देंगे।
गैस के फ्लेम को हमें हाई रखना है, लो या मीडियम नहीं करना है। पूड़ी को आहिस्ता से फूल के ऊपर आने देना है। देखिए कितने बढ़िया से पूड़ी फूल गई है, साइड चेंज कर देंगे। इसी तरह से हम दबा दबा के पूड़ी को सब तरफ से सेक लेंगे, वापस से साइड चेंज कर देंगे। साइड चेंज कर करके सेकने से पूड़ी क्रिस्पी बनेगी। देखिए बहुत ही बढ़िया से दाल की पूड़ी बनके रेडी हुई है। हम आपको पास से दिखाते हैं कितनी बढ़िया फूली फूली टेस्टी पूड़ी बनके तैयार हुई है। सभी दाल की पूड़ियों को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। सभी दाल की पूड़ी हमने बना के तैयार कर ली हैं। देखिए कितनी बढ़िया और टेस्टी बनी है। आइए गर्मा गर्म पूड़ी हम सर्व भी कर देते हैं। देखिए कितनी बढ़िया फूली फूली दाल की पूड़ी बन के तैयार हुई हैं। आप जब चाहें जब दाल की पूड़ी बना सकते हैं, किसी भी सब्जी के साथ, चटनी के साथ, दही के साथ, या ऐसे ही भी आप दाल की पूड़ी को खा सकते हैं। हमने पहले भी कई पूड़ी की रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई हैं, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो फ्रेंड्स, दाल की पूड़ी की रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें, हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much, have a nice day.